Indore से खबर है, जहां एक बार फिर Indore ने स्वच्छता सर्वेक्षण में बाजी मार ली है। राष्ट्रपति Draupadi Murmu ने पुरस्कार दिया है, सम्मान किया है। बताते चले कि अवार्ड को लेने खुद Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री मोहन यादव दिल्ली पहुंचे और उनके साथ नगरीय प्रशासन मंत्री कैलाश विजयवर्गीय और Indore महापौर पुष्यमित्र भार्गव भी मौजूद थे। अवार्ड के जैसे ही घोषणा हुई, Indore नगर निगम परिसर में लगाई गई एल सी डी के सामने बड़ी संख्या में सफाई मित्र और कर्मचारियों ने जमकर जश्न मनाया। हमारे सहयोगी समीर खान ने इस आयोजन का जायजा लिया और बात की सफाई मित्रों से। देखिए खास बातचीत।
Madhya Pradesh के Indore शहर ने एक ये कहें कि एक बार फिर जो है स्वच्छता में नंबर वन का खिताब जीता है। यह अलग बात है कि Surat उसके साथ है, मतलब Surat और Indore शहर को एक साथ स्वच्छता सर्वेक्षण में जो है नंबर वन का खिताब दिया गया। और आप देखिए इस पूरे की पूरे जो स्वच्छता का जो सर्वेक्षण है, उस सर्वेक्षण को लेकर अगर किसी को इसका क्रेडिट जाता है तो वो है सफाई मित्र महिलाएं। हम बात करते हैं जी, आपका नाम बताएंगे, क्या नाम है आपका, क्या कहेंगे?
शोभा। अरे भैया क्या बोले सर, कच्चे में है नौकरी परमानेंट तो कर ही नहीं रहा है, पिचासी से बदली करी मैंने।
मतलब जो है परमानेंट की मांग तो है ही, लेकिन सर्वेक्षण में आज नंबर वन आया है।
हाँ, बहुत ही अच्छा लगा हमें।
आपका क्या नाम है, आप क्या कहेंगे?
मंजू।
मंजू?
हम कहेंगे यही कि अच्छा हुआ हमारा Indore बार बार आए और आता रहे, सातवां नंबर वन आया, हमको बहुत खुशी हुई है और हम लोगों की मेहनत ही रंग लाई है।
आपने सही कहा, लेकिन इस बार Surat भी साथ।
हम उसके लिए भी बहुत बहुत वो करते हैं कि वो भी आया है, हमको बहुत खुशी है।
बिल्कुल, देखिए जिस तरह से जो है ये सर्वेक्षण को लेकर यहाँ पर तमाम जो है लोग जश्न मना रहे हैं, यहाँ बाकायदा जो है रंगोली की गई है और यहाँ पर जितने भी लोग हैं जो इस सर्वेक्षण में जो है नंबर वन आने के बाद जो है हम उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। क्या आपका क्या नाम है भाई साहब,
मेरा नाम अरविंद पाल, मैं तीन नंबर जोन से।
कहाँ से हैं आप, क्या कहेंगे आज जो है
Indore नंबर वन है सर। यही कहेंगे कि Indore ऐसा रहे हमेशा और हमेशा नंबर वन ही रहे।
क्या, लेकिन इस बार Surat भी साथ में आ गया है।
अब वो कोशिश तो सबको करना, आगे बढ़ना ही करना ही चाहिए। बाकी Indore स्वच्छता में हमेशा ही नंबर वन रहेगा और रहेगा।
बिल्कुल, देखिए जिस तरह से जो है ये कहें कि यहाँ पर जो है जीत की खुशियां मनाई जा रही है और बाकायदा जो है लोग जो है विक्ट्री बताकर जो है खुशी मना रहे हैं। Surat के साथ साथ जो है Indore नंबर वन आया है और इसके नंबर वन आने को लेकर यहाँ पर जो है काफी उत्साह का माहौल है। यहाँ पर जो है नगर निगम के जो है सफाई मित्र अधिकारी भी यहाँ पर हैं, हम उनसे बात करते हैं। क्या कहेंगे एक बार फिर Indore, लेकिन Surat साथ में आ गया है।
कंपटीशन तो रहती ही है। अब ये Indore वालों ने ध्यान रखना चाहिए कि अब Surat भी अपने साथ में आ गया है, Surat से अब आपने को कैसे आगे निकलना है, इस और अधिक से अधिक सोचना पड़ेगा और मेहनत तो करना पड़ेगी।
मतलब और मेहनत करना।
बाकी दूसरी जगह में जैसे हवामान में है, पानी के बारे में है, इस तरफ से स्वच्छता में तो नंबर वन है ही, बाकी उससे अपने अंक भी अधिक मिलेंगे और फिर अपन प्रथम आएंगे।
बिल्कुल, देखिए जिस तरह से Indore नगर निगम के तमाम लोगों का कहना है, सफाई मित्रों का कहना है या Indore वासियों का यही कहना है कि स्वच्छता में नंबर वन तो आया है, लेकिन Surat भले ही साथ में हो और अब Indore को एक बार फिर मेहनत करना पड़ेगी और जो आठवां सर्वेक्षण है उसमें एक बार फिर नंबर वन आने की जरूरत है। सहयोगी वेद राठौर के साथ Indore से NDTV के लिए मैं समीर खान।